Welcome to zero Se Genius Tak. इस वीडियो quiz टेस्ट में हम आपसे पूछेंगे सामान्य ज्ञान विज्ञान के बारह इंपॉर्टेंट सवालों को जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, वंदेमातरम की रचना किसने की थी? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय। ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है option number D Bankim Chandra Chatterjee. Question number two, पंचायत समिति का गठन होता है। पंचायत समिति का गठन कैसे होता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी प्रखंड स्तर पर। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? आंसर होगा option number C Leh. Question number four, निम्नलिखित में से किसने सोमनाथ निम्नलिखित में से किसने सोमप्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया? किसने सोमप्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया? आंसर होगा option number B Ishwar Chandra Vidyasagar ने। Question number five, स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? राइट आंसर है option number B Mumbai. Question number six, मेक इन India कार्यक्रम का लोगो क्या है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए शेर। मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो शेर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, एम.एस.वर्ड डॉक्यूमेंट में दूसरे लाइन में जाने के लिए किस कुंजी का प्रयोग होता है? बहुत अच्छे सवाल हैं। यहाँ तक कि आप मैसेज भी टाइप करते होंगे तो आपको एक लाइन छोड़ना है तो इंटर प्रेस करना होता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इंटर की को प्रेस करने से एक लाइन छूट जाता है, दूसरे लाइन में आप चले जाएंगे। आगे सवाल है, इंडिया पोस्ट की इन सेवाओं में से किस एक को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है? सवाल अच्छे हैं, एक बार फिर से सुन लीजिए। इंडिया पोस्ट की इन सेवाओं में से किस एक को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तार को बंद कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सत्यमेव जयते। क्वेश्चन नंबर टेन, इनमें से किसे शेर-ए-पंजाब का उपनाम भी दिया गया है? शेर-ए-पंजाब के नाम से भी जाना जाता है, उनका नाम बताइए। आंसर होगा option number A, Lala Lajpat Rai को। आगे प्रश्न है, भारत के किस राज्य में वर्ष 1612 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री की स्थापना की थी? राइट आंसर है option number B, Gujarat, Surat में। क्वेश्चन नंबर बारह, नीचे दिए गए एशिया के भागों में भारत एशिया के किस भाग का हिस्सा है? भारत एशिया के किस भाग का हिस्सा है? बहुत अच्छे सवाल हैं।
राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण एशिया का भाग है, हिस्सा है हमारा भारत। तो आपका स्कोर क्या हुआ आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। आपके लिए एक सवाल भी है, निम्नलिखित में से किस खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। और आपने इसके पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो स्क्रीन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।